आज हम आपको मेलिंग टैब के Mail-Merge Option के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। इस अध्याय में आप सीखेंगे Mail-Merge Option की सहायता से एक साथ कई Letters तथा Envelopes प्रिंट करना। Mail-Merge की सहायता से हम व्यक्तिगत पत्र, पत्रों के लिए लिफाफों पर Address और मेलिंग लिस्ट में लिखे प्रत्येक व्यक्ति के मेलिंग लेबल्स तैयार कर सकते हैं। कई बार हमें एक जैसे पत्र अनेक नामों और पतों के साथ भेजना होता है। हमारी इस समस्या का समाधान Mail-Merge सुविधा में है। आइए जानते हैं कैसे। आप देखेंगे हमने Mail-Merge को समझाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर एक ऑफर लेटर का फॉर्मेट लिया हुआ है और उसके बाद हमने एक्सेल शीट में यहाँ पर कुछ डेटाबेस लिया हुआ है जिनके Letters हमें यहाँ पर तैयार करने हैं। अब यहाँ पर हमने एग्जाम्पल के लिए केवल 10 लोगों का डेटाबेस लिया है। आपके पास 100 भी हो सकते हैं और 1000 भी हो सकते हैं। तो आप जितने भी Letters यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं उन सभी डेटाबेस का आपको एक लिस्ट तैयार करना होगा और उसके बाद आप आसानी से इसका यूज़ कर पाएंगे। तो चले जाते हैं हम लोग वापस से MS Word के अंदर और यहाँ पर आपको जाना होगा मेलिंग टैब पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा सिलेक्ट रेसिपिएंट। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने तीन ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपका होगा टाइप न्यू लिस्ट का। अगर आपके पास कोई डेटाबेस नहीं है तो आपको एक बार यहाँ पर सभी इंफॉर्मेशन टाइप करनी होगी। इसके अलावा नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा कस्टमाइज कॉलम का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सभी फील्ड्स नेम दिखाई देंगी, जिन फील्ड्स को आप यहाँ पर मॉडिफाई भी कर सकते हैं या फिर डिलीट करना चाहें तो आप इसे यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसे रिनेम करना चाहें तो आप यहाँ से रिनेम भी कर सकते हैं। किसी भी चीज़ को मूव अप या मूव डाउन करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई एक्स्ट्रा फील्ड ऐड करना चाहें तो यहाँ पर आप क्लिक करके कोई नई फील्ड भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं एम्प्लॉय आईडी, और एम्प्लॉय आईडी लिखने के बाद अब जैसे हम ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारी एम्प्लॉय आईडी का फील्ड यहाँ पर ऐड हो गया। इसी तरीके से अगर आप इसे मूव अप करेंगे तो ये सबसे ऊपर आपका यहाँ से चला जाएगा। तो जितने भी आप ऊपर इसे रखना चाहें उतने ऊपर आप इसे यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे यहाँ पर कैंसिल करेंगे क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी डेटाबेस हमने एक एक्सेल शीट में लिया हुआ है। नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा न्यू एंट्री का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने तो यहाँ पर आपका जो कर्सर है वो नीचे की तरफ यहाँ पर जंप कर जाएगा। इसी तरीके से जितनी भी एंट्रीज आप यहाँ पर करना चाहें आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने जो भी एंट्री की है अगर आप उसे डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप उसे डिलीट भी कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप फाइंड करना चाहते हैं तो जो भी फील्ड में आपने नाम टाइप किया होगा उसे यहाँ पे टाइप करके फाइंड कर सकते हैं।
यहाँ पर फिलहाल हम इसे कैंसिल कर देते हैं। तो हमारे पास ऑलरेडी डेटाबेस है तो उसे हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो उसके लिए हमें वापस से यहाँ पर सेलेक्ट रिसिपिएंट पर क्लिक करना होगा और आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है, चूज फ्रॉम आउटलुक कॉन्टैक्ट्स। यानी अगर आपके आउटलुक कॉन्टैक्ट्स में एम्प्लॉयज़ की डिटेल्स है या जिसका भी आप लेटर यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं उनकी डिटेल्स अगर आपकी है तो आप यहाँ से भी उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर यूज़ एग्जिस्टिंग लिस्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमारी जहाँ भी फाइल रखी है हम उसे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो हमने जो अपनी फाइल है वो यहाँ पे डेस्कटॉप पे रखी है Mail Merge फोल्डर के नाम से। इसको हम यहाँ पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे डाटा के नाम से हमने एक एक्सेल शीट बनाई हुई है, उसको यहाँ पर सेलेक्ट करके यहाँ पर हम इसे ओपन कर लेंगे। जैसे हम यहाँ पर ओपन बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने शीट वन दिखाई दे रहा है आपको, क्योंकि हमारी जो एक्सेल शीट है उसमें हमने केवल एक ही शीट यहाँ पर लिया हुआ है। अगर हमने और भी शीट्स यहाँ पे ली होती तो वो भी आपको वहाँ पे दिखाई देती। तो फिलहाल हम वापस से इसी ऑप्शन पर आ करके यहाँ पर शीट को सिलेक्ट करके जैसे ओके बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ओके करते ही आप देखेंगे हमारे जितने भी ऑप्शंस थे वो सभी हाईलाइट यहाँ पर हो जाएंगे। इससे पहले ये सभी ऑप्शन अनहाइड थे। और उसके बाद आप देखेंगे हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है एडिट रिसिप्शन का। इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमने जितनी भी डिटेल्स यहाँ पर टाइप की थी वो सारी डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो अगर आप इसमें चाहते हैं कि किसी का डाटा यहाँ पर शो ना हो तो उसका यहाँ से आप चेक मार्क हटा देंगे तो वो डेटा यहाँ पर शो नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप इसमें कोई एडिटिंग करना चाहते हैं तो एडिट पर क्लिक करके आप इसके अंदर एडिटिंग भी कर सकते हैं। फिलहाल हमें कोई एडिटिंग नहीं करनी, हम सिंपल यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा एड्रेस ब्लॉक का। एड्रेस ब्लॉक बेसिकली हमें ऑटोमेटिकली एड्रेस का एक कंटेंट जनरेट करके दे देता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे तो हमने इसका पूरा कंटेंट यहाँ पर तैयार किया हुआ है, लेकिन मैं फिर भी आपको इसका यूज़ दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ हम जाएंगे और यहाँ पर क्लिक करके हम यहाँ पर एड्रेस ब्लॉक पे क्लिक करेंगे। एड्रेस ब्लॉक पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक फॉर्मेट दे रहा है कि आप इस तरीके से अपने लेटर का फॉर्मेट यानी ऊपर का जो फॉर्मेट है वो यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे रिसिपिएंट के फॉर्मेट दे रहा है। आप यहाँ से कोई भी फॉर्मेट सेलेक्ट करके जैसे ही यहाँ ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका यहाँ एड्रेस ब्लॉक आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगा। और उसके बाद अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे वो है हमारा ग्रीटिंग लाइन। ग्रीटिंग लाइन पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर भी एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप अपना ग्रीटिंग लाइन फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप डियर रखना चाहते हैं तो डियर रख सकते हैं, अगर आप यहाँ पर टू रखना चाहें तो यहाँ पर टू रख सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर टू रख करके यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ग्रीटिंग लाइन भी हमारा यहाँ पर शो हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे हाईलाइट्स मर्ज फील्ड्स का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो हमने जितने भी फील्ड्स यहाँ पर इंसर्ट किए हैं वो सभी यहाँ पर हाईलाइट हो जाएंगे। मैं इसका एक बार आपको प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। जैसे हम यहाँ पर प्रीव्यू बटन पर यहाँ पर आकर के क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा डेटा रिप्रेजेंट हो जाए। और अगर आप चाहें तो यहाँ से हाईलाइट मर्ज फील्ड को यहाँ से हटा सकते हैं। तो बेसिकली ये जो फॉर्मेट है हमने ऑलरेडी अपने हिसाब से यहाँ पर बनाया हुआ है, तो हम इन सभी ऑप्शंस का यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। फिलहाल हम इसे यहाँ से सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे।
इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो नेक्स्ट ऑप्शन आप देखेंगे यहाँ पर इंसर्ट मर्ज फील्ड का आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसमें आप देखेंगे जितनी भी हमने वहाँ पर फील्ड्स बनाई थी एम एस एक्सेल में, वो सभी फील्ड्स के यहाँ पर हेडर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जैसे मैं आपको दिखा दूँ कि एक्सेल शीट में हमने जितने भी हेडर्स यहाँ पर बनाए थे, offer letters, names, address, city, state, pin code और कंपनी, वो सभी के सभी आप यहाँ पर जैसे ही इंसर्ट मर्ज फील्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो सभी ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई देंगे। अब इसकी मदद से हम अपने इस लेटर को किस तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं हम वो जान लेते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पर सबसे टॉप पर यहाँ पर ऑफर लेटर डेट यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पर मेलिंग टैब पर जाएंगे और यहाँ पर इंसर्ट मर्ज फील्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो हमने फील्ड बनाई थी ऑफर लेटर डेट की, इस पे यहाँ पर आकर के हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर आके क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी वो फील्ड यहाँ पे इंसर्ट हो चुकी है। इसी तरीके से यहाँ पर नेम को हम सेलेक्ट करेंगे। नेम को सिलेक्ट करने के बाद वापस से जाएंगे हम इंसर्ट मर्ज फील्ड पर और यहाँ पर नेम पे क्लिक कर देंगे। इसी तरीके से नीचे की तरफ आते हैं, हमने Address को यहाँ पर सेलेक्ट किया और Address को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर वापस से इंसर्ट मर्ज फील्ड में आकर के Address पे क्लिक कर देते हैं। फटाफट इसी तरीके से हमारी जितनी भी फील्ड्स हैं उन सभी फील्ड्स को यहाँ पर हम इंसर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम सिटी को भी इंसर्ट कर लेते हैं। सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर स्टेट को भी इंसर्ट कर लेते हैं। वापस से इंसर्ट मर्ज फील्ड पर जाते हैं और यहाँ से स्टेट पे क्लिक करते हैं। इसी तरीके से हम यहाँ पर पिन कोड को भी इंसर्ट कर लेते हैं। तो पिन कोड के लिए वापस से इंसर्ट मर्ज फील्ड पर जाना है और यहाँ से पिन कोड को सिलेक्ट कर लेना है। और इसी तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो ग्रीटिंग लाइन है उसके आगे हम यहाँ पर चाहते हैं कि हमारा नाम रिप्रेजेंट हो, तो यहाँ से नेम को सिलेक्ट करके हम वापस से इंसर्ट मर्ज फील्ड पे जा करके यहाँ पर नेम पे क्लिक कर देंगे। अब बेसिकली मर्ज फील्ड का यही फायदा है कि हम किसी एक चीज़ को कई बार इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने नेम को इंसर्ट कर लिया। इसी तरीके से हम चाहते हैं कि हमारे इस लेटर के अंदर हमारी कंपनी का नाम रिप्रेजेंट हो, तो उसके लिए हम यहाँ पर कंपनी को सिलेक्ट करते हैं और वापस से इंसर्ट मर्ज फील्ड पर जाकर के यहाँ पर कंपनी पे क्लिक कर देते हैं। तो आप देखेंगे हमने अपने Letters के अंदर सभी फील्ड्स को यहाँ पर इंसर्ट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा प्रीव्यू का। प्रीव्यू वाले बटन पे जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो लेटर है वो यहाँ पर कंप्लीटली तैयार हो चुका है। नीचे की तरफ अगर आप कोई फील्ड एक्स्ट्रा इंसर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ पर इंसर्ट मर्ज फील्ड की मदद से यहाँ पर कुछ भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर स्टेट पे क्लिक किया तो स्टेट में यहाँ पर दिल्ली आ गया। और इसी तरीके से अगर मैं पिन कोड को यहाँ पर रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ तो पिन कोड को जैसे क्लिक करूंगा तो पिन कोड भी हमें यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। तो जितने भी फील्ड आप जितनी बार इंसर्ट करना चाहें अपने इस डॉक्यूमेंट में तो आप वो कर सकते हैं। अभी आप देखेंगे हमें जो डॉक्यूमेंट दिखाई दे रहा है वो केवल अमन कुमार का दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ पर प्रीव्यू रिजल्ट के ऊपर जा करके यहाँ से नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो सेकंड इन्फॉर्मेशन थी वो दीपक सिंह की थी। दीपक सिंह का नाम आ गया, उसका Address आ गया और उसका स्टेट पिन कोड यहाँ पर सब कुछ शो कर रहा है। तो नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी उसका स्टेट और पिन कोड आपको दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से सभी Letters को आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी स्टेट या नाम को ढूंढना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा फाइंड रिसिपिएंट का, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप जिस भी एंट्री को ढूंढना चाहते हैं वो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं सुबोध कांत, मैं इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ढूंढना चाहता हूँ तो इसे मैं टाइप करके जैसे यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर सुबोध कांत की इन्फॉर्मेशन रिप्रेजेंट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप किसी डेटा को यहाँ पर फाइंड भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर लास्ट में आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फिनिश एंड मर्ज का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा मर्ज टू न्यू डॉक्यूमेंट का। सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा ऑल का, यानी यहाँ पर अगर आप ऑल पे क्लिक करेंगे तो हमने जितने भी रिकॉर्ड्स यहाँ पे बनाए हैं उन सभी का लेटर यहाँ पर एक सेपरेट पेज पर बनकर तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर करंट को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो केवल जो करंटली हमारे सामने डेटा दिखाई दे रहा है, यानी सुबोध कांत का जो डेटा हमें दिखाई दे रहा है वो यहाँ पर खाली रिप्रेजेंट होगा, इसके अलावा कोई और डेटा रिप्रेजेंट नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप फ्रॉम को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से जिस नंबर से जिस नंबर तक का रिकॉर्ड यहाँ पर रिप्रेजेंट करना चाहें वो कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ कि दो नंबर से लास्ट पाँच नंबर तक का ही हमारा जो लेटर है वो यहाँ पर रिप्रेजेंट हो, इसके अलावा कोई और डेटा रिप्रेजेंट ना हो, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके जैसे ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो दो से पाँच तक का ही डेटा आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो बेसिकली हम ये चाहते हैं कि हमने जितने लोगों का यहाँ पर लेटर क्रिएट किया है उन सभी का, तो उनका मैं अलग अलग एक सेपरेट पेज पर लेटर क्रिएट करना चाहता हूँ, तो उसके लिए हम यहाँ पर ऑल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे पेज नंबर वन पर आपको दिखाई देगा अमन का रिकॉर्ड। इसके अलावा जैसे ही नेक्स्ट पेज पर मैं यहाँ पर जंप करूंगा तो आप देखेंगे सेकंड पर हमारा दीपक सिंह आ गया और थर्ड पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर आदित्य। इसी तरीके से नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर हमने जितने भी रिकॉर्ड्स यहाँ पर यूज किए थे उन सब का अलग अलग सेपरेट एक लेटर यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप बल्क में जितने भी Letters चाहें उतने Letters क्रिएट कर सकते हैं सिर्फ एक क्लिक से। बस आपको डेटा सेलेक्ट करना है और फील्ड को ऐड करना है और उसके बाद सीधे ओके बटन पर क्लिक कर देना है, आपका लेटर बनकर यहाँ पर तैयार हो जाएगा। इसके बाद हम ये चाहते हैं कि हमने जितने भी यहाँ पर Letters क्रिएट किए हैं, जितने लोगों के हमने Letters यहाँ पर क्रिएट किए हैं, उन सभी के लिए मैं सेपरेट एक एनवलप क्रिएट करना चाहता हूँ, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो हम फिलहाल यहाँ पर एक न्यू पेज इंसर्ट कर लेते हैं। न्यू पेज इंसर्ट करने के बाद हम चले जाते हैं मेलिंग टैब पर। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप सेपरेट एनवलप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, मगर यहाँ पर इस वीडियो में मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ स्टार्ट Mail Merge के एनवलप वाले फीचर का। तो यहाँ पर इस फीचर की मदद से हमने जितने भी Letters यहाँ पर क्रिएट किए थे तो उन सभी के लिए यहाँ पर अलग अलग एक सेपरेट एनवलप यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो उसके लिए हमें एक्सेल की फाइल यहाँ पर एक बार और इंसर्ट करनी होगी। हमें जाना है यहाँ से सिलेक्ट रिसिपिएंट पर और यहाँ पर यूज एग्जिटिंग लिस्ट पर वापस से क्लिक करना है और यहाँ पर जो हमने अपनी फाइल एक्सेल की रखी थी जिसमें हमारा वो डेटा था उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ से हम डेस्कटॉप को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम अपने डेटा को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आप देखेंगे हमारी यहाँ पर एक्सेल शीट आपको दिखाई दे जाएगी। यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देंगे।
ओके बटन पर क्लिक करने के बाद अब आपको जाना है यहाँ से स्टार्ट Mail Merge पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है एनवलप। तो यहाँ पर आप देखेंगे एनवलप ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। साइज को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी साइज यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहें उसे आप यहाँ से स्क्रॉल करके सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर कोई भी साइज यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने साइज टेन को सिलेक्ट किया और उसके बाद इन सभी ऑप्शंस के बारे में, यानी डिलीवरी Address और रिटर्न Address के जो फॉन्ट स्टाइल है, इन सभी ऑप्शंस के बारे में मैंने पिछली वीडियो में पूरा डिस्क्राइब किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आई बटन पर इसका लिंक दे दूंगा, वहां से इसे देख सकते हैं। इस वीडियो में हम केवल Mail Merge के बारे में ही जानेंगे। तो यहाँ पर हम सिंपली इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा यहाँ पर रिटर्न Address जो है वो यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, क्योंकि हमने रिटर्न Address यहाँ पर बाय डिफॉल्ट पहले से ही सेव किया हुआ है। रिटर्न Address किस तरीके से सेव किया जाता है तो इसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप आई बटन पर क्लिक करके वहां से इसे देख सकते हैं। अब आप देखेंगे यहाँ पर एनवलप हमारे सामने रिप्रेजेंट हो गया। अभी फिलहाल हमारे पास एक एनवलप है, सेपरेट एनवलप है, और यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा डिलीवरी Address का एक बॉक्स आपको दिखाई दे जाएगा। और यहाँ पर हम डिलीवरी Address के लिए यहाँ पर जाएंगे इंसर्ट मर्ज फील्ड पर और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हम Address को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम यहाँ पर Address को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर Address का फील्ड यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और उसके बाद यहाँ पर आप प्रीव्यू बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपका Address आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। यहाँ से आप उसी तरीके से नेक्स्ट करके अपने Address को चेक कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपका ये जो एनवलप है वो सेपरेट पेज पर रिप्रेजेंट हो जाए तो उसके लिए जैसे मैंने अभी आपको Letters के लिए बताया था, आपको यहाँ पर जाना होगा फिनिश एंड मर्ज पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट। नीचे की तरफ आप ऑप्शन देखेंगे प्रिंट डॉक्यूमेंट का भी एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। अगर आप इस पर क्लिक करके डायरेक्टली इसको प्रिंट करना चाहें तो इस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसे प्रिंट कर सकते हैं या फिर आप इसे सेंड कर सकते हैं ईमेल मैसेज के थ्रू। तो फिलहाल हम इसे अलग अलग पेज पर इंडिविजुअल देखना चाहते हैं और उसके बाद हम इसका प्रिंट निकालेंगे तो उसके लिए हम इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इस बटन पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर ऑल को सिलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे नीचे की तरफ हम यहाँ पर जैसे ही जाएंगे तो हमारे सभी Envelopes यहाँ पर बनकर तैयार हो चुके हैं। तो हमने जितनी भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर ऐड की थी उन सब के यहाँ पर Envelopes तैयार हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप MS Word में मेलिंग टैब के Mail Merge Option का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।